हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Learn Now from your learning partner. हमने हमारे पिछले वीडियो में आपको सिखाया था चार्ट के एलिमेंट्स में क्या और उसको कैसे यूज़ करते हैं और क्या-क्या हमें चार्ट्स के एलिमेंट में चेंज करना होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा Bar chart और Column chart कैसे यूज़ करना है एक्सेल। रोज़ाना कुछ नया सीखना है तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी प्रेस करें, वरना पीछे रह जाओगे। यहाँ पर हमारा डेटा सेट है। हमें चार्ट इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले हमें डेटा को सेलेक्ट करना होता है। फिर हम इंसर्ट टैब में जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास Column chart है और Bar chart. सबसे पहले हम यहाँ पे Column chart सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से हमारा चार्ट हमारा लग गया। यहाँ पे हमारे पास चेयर है, टेबल है, सोफा है, डाइनिंग टेबल है। इधर जनवरी आप ब्लू कलर में देख सकते हैं, फरवरी इधर है, मार्च इधर है। ये हम, ये हमें, ये हमारे पास सेल डेटा है चेयर, टेबल, सोफा और डाइनिंग टेबल का जनवरी, फरवरी और मार्च मंथ। ये था हमारा Column chart जो कि क्लस्टर Column chart है। अगर आपको यहाँ पे अभी हमें देखने का है कि चेयर हमारा कैसे परफॉर्म कर रहा है, जैसे कि जनवरी के अंदर यहाँ पे हमारे पास 2200 का सेल हुआ है और फरवरी के अंदर 4400 का सेल हुआ है। मुझे अगर खाली चेयर को यहाँ पे एनालाइज करना है तो मैं वो कैसे एनालाइज करूँगा। यहाँ पे हमारे पास आता है स्टैक Column chart. अभी हम स्टैक Column chart लगाएंगे। उसी की तरह हम डेटा सेलेक्ट करेंगे, पहले की तरह इंसर्ट पे जाएंगे, कॉलम पे जाएंगे। यहाँ पे हम स्टैक Column chart पे आ गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास इंडिविजुअल है, जैसे कि चेयर का हमारे पास जनवरी, फरवरी, मार्च डेटा एक के ऊपर है, है जिससे हम एनालाइज कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा हमारी सेलिंग किस में हो रही है। जैसे कि आप यहाँ पे चेयर में देख सकते हैं कि हमने टोटल यूनिट 8000 के ऊपर तक का सेल किया है। टेबल, सोफ़ा, आप देख सकते हैं कि डाइनिंग टेबल हमारा लगभग 12,000 यूनिट तक का सेल हुआ है। तो यहाँ पे यूज़ होता है हमारा स्टैक Column chart. और उसके बाद है हमारे पास 100% स्टैक Column chart. उसको भी हमें यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम डेटा को सेलेक्ट करेंगे, इंसर्ट टैब के अंदर जाएंगे, चार्ट एलिमेंट में जाएंगे, 100% स्टैक Column chart. जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास पहला जो हमारा कॉलम था उसके अंदर और पहले, पहला जो चार्ट था और अभी जो चार्ट है दोनों के अंदर फ़र्क क्या है। यहाँ पे आप अलग-अलग रेंजेस देख सकते हैं, मगर यहाँ पे आप 100% तक देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चेयर जनवरी मंथ के अंदर 20% सेल हुआ था, 20% के ऊपर ये हमारा 65 तक गया है। तो चेयर फरवरी के अंदर 45% सेल हुआ है। इसी तरह आप अपने परसेंटेज निकाल सकते हैं रिस्पेक्टिव मंथ्स के अंदर और रिस्पेक्टिव प्रोडक्ट के बारे में। ये था हमारा Column chart. जैसे हमारे पास यहाँ पे Column chart है, उसी तरह हमारे पास Bar chart है। Column chart और Bar chart में फ़र्क इतना है, कॉलम जैसे आप देख सकते हैं कि ये कॉलम है, तो ऐसे ही Column chart आपको पूरे कॉलम वाइज ऐसे डेटा दे रहा है और Bar chart आपको रो वाइज डेटा देगा। चलो अभी हम Bar chart इंसर्ट करते हैं, फिर आपको बराबर समझ में आएगा। यहाँ पे मैंने डेटा को सेलेक्ट किया, इंसर्ट के अंदर गया, चार्ट एलिमेंट के अंदर गया, यहाँ Bar chart. आप देख सकते हैं कि हमने पहले Column chart को इंसर्ट किया था, यहाँ पे उसी के साथ आपको अभी Bar chart नज़र आ रहा है। दोनों के अंदर फ़र्क सिर्फ ये है कि Column chart आपको ऐसे कॉलम वाइज नज़र आ रहा है और Bar chart आपको हॉरिजॉन्टल नज़र आ रहा है। एक्सेल के अंदर कभी भी कॉलम अगर आप, आपको किसी ने बताया तो समझ लेना कि कॉलम एक वर्टिकल्स है जो आपको हमेशा वर्टिकल नज़र आएगा और बार हॉरिजॉन्टल है। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, जैसे हमने वी लुकअप भी सीखा था, वी लुकअप में क्या था, वी लुकअप वर्टिकल लुकअप जो हमें कॉलम के अंदर लगाने काम आता है, और एच लुकअप हॉरिजॉन्टल लुकअप जो हमें हॉरिजॉन्टल लगाने के लिए काम आता है। अभी इसी तरह आपके पास दूसरे भी चार्ट्स है, जैसे अभी मैं वापस डेटा को हमारे सेलेक्ट कर लेता हूँ, इंसर्ट के अंदर जाते हैं हम, चार्ट एलिमेंट के अंदर, ये था हमारा स्टैक। ये आप अगर ऊपर और दोनों चार्ट को आप रिलेट कर सकते हैं तो देखो यहाँ पे यहाँ यहाँ पे हमारे पास ये अगेन कॉलम के अंदर है और ये हमारे रो के अंदर है जो कि हॉरिजॉन्टल है। अगर आपको 100% Column chart लगा, 100% रो चार्ट लगाना है, इंसर्ट के अंदर जाएंगे, अगेन ये रहा। यहाँ पे, यहाँ पे भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे ये 100% तक आ रहा है और हमें हॉरिजॉन्टल के अंदर है और ये वर्टिकल के अंदर है। तो ये था हमारे आज की वीडियो का Column chart और Bar chart. वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और आज के लिए बस इतना ही। कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। So stay tuned.